दोस्तो हनी बैजर को दुनिया का सबसे निडर और सांसी जानवर के रूप में जाना जाता है साथ ही या दुनिया के सबसे बुधिमान जानवरों में से भी एक है इसका अन्दाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हनी वेजर गेट की कुंधी को आसानी से खोल कर बाहर निकल सकता है जेस कारण इसे आप लाकप में भी बंद नहीं कर सकते वहीं अगर आप इसे चार दीवारी में कैंट करना चाहते हैं तो वह भी संबह नहीं है क्योंकि यह जानवर किसी भी वस्त को सिंड़ी बना कर दिवार पर चड़ सकता है इसके अत्रित सीसे के बाक्त में बंद भोजन को वैसे ही खोल कर निकाल सकता है जैसे हम इनसान खोलते हैं और अगर आप उसे लटका भी देते हैं तो या किसी तरह वहां भी पहुचने का जुगार लगा लेगा दरसल हनी बेजर के दिमाग का आकार उसके सरीर के पेच्छा करित बड़ा होता है जिस कान या कुछ हग तक इनसानों की तरह सोचने की छमता रखता है आप जरा खड़ी दिवार पर चल रहे इस जानवर को देखिए इसे माउंटेन गोट के नाम से जाना जाता है इसे भी आप हनी बेजर की तरह काफी निडर जानवर मान सकते हैं क्योंकि इस प्रकार सीधी दिवार पर चड़ने और उस पर काफी देर तक डटे रहने में अच्छे अच्छो के पसीने छूट याएंगे वास्तों में इस बकरी का पतला सरीर और इसका खूर दो खंडों में विभाजित होता है साथ ही इसके खूर का निचला भाग रवर की तरह मुलायम होता है जो इन्हें प्राकिर्तिक कर्शन परदान करता है इसी वज़ा से ये असंभो जैसे जगां पर भी आसानी से चड़ सकते हैं ये जानवर नमक चाटने के लिए बाधों की दिवार पर चड़ते हैं क्योंकि इनके आहार में बिस्यास रूप से कैलसियम लमण की कमी होती है जिसकान इन्हें नमक खुद ही खूजना होता है इसी वज़ा से ये जानवर सिर्फ नमक चाटने के लिए अपनी जान की बाधी लगा देता है